आप देख सकते हो कि मैं होमेड़ पिकल बना रही हो यह भी डेली यूज़ के लिए है इसके लिए मैंने रेडिस लिया है जिसमें इसका लीप भी अच्छा नहीं है फिर भी मैं अभी इसे दोग कर इसे इसके चिल्के उतारूंगी और इसे अच्छा कर दूंगी नेक्स्ट ह आपका चिली, ठर्ड है लेमन, पोर्थ है आपका जिंजर, अभी मैं इसे प्रिपेर करूँगी पिकल के लिए, अभी आप देख सकते हो कि मैंने रेडिस की छिल्कियों उतार दिये हैं, और इसके लिप को भी हमने हटा दिया है, चुकि ये बहुत खराब था इसका लिप, इ अड़ा दिया है, और इससे चिल्कियों उतार कर, इससे पिकल के लिए रेडि कर रहे हैं, इसके बाद हम लोग लेमन में आएंगे और लेमन को प्रिपेर करेंगे, कटिंग करके, आप देख सकते हो कि लेमन को हमने कटिंग कर दिया है, और चुकि ये ग्रीन लेमन था और कटिंगี้ के बाद कुछ आसा नज़ारा रहा है इस मिंसें कुछ इसके मान रस को धाल दे और कुछ को लेमन को भी हम डाल देंगी तकि उसकी खुर्चिया है ब आई चिली की बारी चिली को हम कटिंग करेंगे को मैंने कटिंग काम पूरा कर लिया है लेमन यह रेडिस जिसे हमें छोटे फीसर में इनकाट तिया है यह आपका चिली आप बोलोगे कि एसे चीली को कैसे कटिंग किया तो मैं यह बता दू कि से पूरी तरह से काथने के चरद नहीं है इसमें केवल थोठी हरा लगा देना है इसको 10 तरह से थाके इसमें लेमन जूस चला जाए एसली और लास्टली हम लोग जिंजर का काम कंप्लेट करेंगे यह रहा जिंजर जो की अब कटिंग के बाद प्रिपेर हो चुका है यह चोटे पीसे में हमने काट दिया है बात ऐसा है कि यह जिंजर सब के लिए फूटफुल नहीं होता है सब क अब हम सभी चीजों को लेकर एक बाउल में डालेंगे यह हमने बाउल दियर डाला और इसमें सबसे पहले हमने जिंजर डाल दिया लेमन यह अपका रेडिस यह है चिली साल्ट एक्कॉर्डिंग टेस्ट यह बनकर रेगी हो गया ब्लसक में लेमन रस भी डालेंगे यह अए लेमन रस यह फाइनली बन कर रेडि हो गया है मेर जुस भी हमने मिला आदी हैं साल्ड भी होचा इसक है और नवरातर में भी कई लोग जो लोग सिंधा नमक में खाते हैं, सिंधा नमक डालकर इसे बना सकते हैं और लंच ब्रेक में यूज़ कर सकते हैं लंच में यूज़ कर सकते हैं I hope you like this video, thank you